नमस्कार मित्रों, आज की कहानी है करुणा निधि। मित्रों, एक बार भगवान राम और लक्ष्मण दोनों भाई एक सरोवर में स्नान के लिए उतरे। उतरते समय उन्होंने अपने अपने धनुष बाहर तट पर गाड़ दिए। जब वे स्नान करके बाहर निकले तो लक्ष्मण जी ने देखा कि उनकी धनुष की नोक पर तो रक्त लगा हुआ है। उन्होंने भगवान राम से कहा, हे भ्राताश्री, लगता है कि अनजाने में कोई हिंसा हो गई है। तब दोनों ने मिट्टी हटाकर देखा तो पता चला कि वहाँ एक मेंढक मरणासन पड़ा हुआ है। भगवान राम ने करुणावश मेंढक से कहा, तुमने आवाज़ क्यों नहीं दी? कुछ हलचल छटपटाहट तो करनी थी, हम लोग तुम्हें बचा लेते। जब सांप तुम्हें पकड़ता है तब तो तुम खूब आवाज़ लगाते हो, धनुष लगा तो क्यों नहीं बोले? मेंढक बोला, हे प्रभु, जब सांप पकड़ता है तब मैं राम राम चिल्लाता हूँ। एक आशा और विश्वास रहता है कि प्रभु अवश्य पुकार सुनेंगे, परंतु आज जब देखा कि साक्षात भगवान श्री राम धनुष लगा रहे हैं तो किसे पुकारता? आपके सिवाय किसी और का नाम याद ही नहीं आया। बस इसी को अपना सौभाग्य मानकर चुपचाप सहता रहा। मित्रों, सच्चे भक्त जीवन के हर क्षण को भगवान की आस मानकर उसे स्वीकार करते हैं। जब दुख होता है वो उसे अपनी गलती की सज़ा समझ लेते हैं और जब सुख होता है तो उसे ईश्वर की दया समझ लेते हैं। मित्रों, यह छोटी सी कथा आपको कैसी लगी कृपया मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए। मित्रों, कथा अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। मित्रों, कहानी सुनने और पढ़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।